भ्रष्टाचार, परिवारवाद, भारत छोड़ो, प्रधानमंत्री मोदी ने आज ये बात कही है। इसको समझने की कोशिश करेंगे। भ्रष्टाचार भारत के लिए नहीं, दुनिया में किसी भी देश के लिए तरक्की में सबसे बड़ी बाधा है। लेकिन भ्रष्टाचार इतनी गहरी जड़ें जमा चुका है कि उससे पार पाना बड़ा मुश्किल भी कई बार दिखाई पड़ता है। अब प्रधानमंत्री मोदी इसके लिए क्या करेंगे ये समझेंगे। परिवारवाद को लेकर जब हमला होता है तो समझा जाता जा, जा, जाता रहा है कि राजनीतिक रूप से ये कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार से भी जुड़ा हुआ है कि एक के बाद एक एक ही वंश परंपरा में अगर नेता बनते चले जा रहे हैं तो फिर आम लोगों का समायोजन नेतृत्व में नहीं हो पाता है। इसको भी समझने का प्रयास करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगातार ग्यारहवीं बार लाल किले की प्राचीर से ध्वजारोहण किया। इसके बाद पीएम ने अंठानवे मिनट का लंबा भाषण दिया और प्राकृतिक आपदा से लेकर रिफॉर्म्स और गवर्नेंस मॉडल तक कई विषयों पर अपनी बात रखते हुए दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत बनाने का संकल्प भी व्यक्त किया। इस दौरान परिवारवाद का भी जिक्र उन्होंने किया, साथ ही भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग जारी रखने की बात कही। अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर पीएम ने महिला सुरक्षा पर भी बात कही। उन्होंने महिलाओं पर होने वाले अत्याचार पर पीड़ा भी जताई और निराशावादी लोगों से सचेत रहने की बात कही। पीएम की तमाम बातों को लेकर हम चर्चा करेंगे अपने मेहमानों के साथ, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट।
स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले से एक तरफ अपनी सरकार की उपलब्धियों का जिक्र किया तो दूसरी तरफ कुछ ऐसी बातें भी कही जो विपक्ष को चुभ सकती है। पीएम मोदी ने एक बार फिर परिवारवाद का जिक्र किया और कहा कि देश को, राजनीति को हमें परिवार और जातिवाद से मुक्ति दिलवानी होगी। नए भारत में एक मिशन ये भी है कि हम जल्द से जल्द देश में राजनीतिक जीवन में एक लाख ऐसे नौजवान को आगे लाएं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनीतिक बैकग्राउंड ना हो। इससे नई सोच आएगी और लोकतंत्र समृद्ध होगा।
एक मिशन ये भी है कि हम जल्द से जल्द देश में राजनीतिक जीवन में जनप्रतिनिधि के रूप में एक लाख ऐसे नौजवानों को आगे लाना चाहते हैं। शुरुआत में एक लाख नौजवानों को आगे लाना चाहते हैं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनीतिक बैकग्राउंड ना हो।
प्राचीर से प्रधानमंत्री मोदी ने साफ कर दिया कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई जारी रहेगी। पीएम मोदी ने कहा कि मैं भ्रष्टाचारियों से निपट कर रहूंगा। देश में कुछ लोग भ्रष्टाचार का महिमा मंडन कर रहे हैं। समाज में इस प्रकार के बीज बोने का प्रयास हो रहा है जो स्वस्थ समाज के लिए चुनौती है। हमारा हर देशवासी भ्रष्टाचार की दीमक से परेशान है।
हमारा हर दे, देशवासी भ्रष्टाचार की दीमक से परेशान रहा है। हर स्तर के भ्रष्टाचार ने सामान्य मानवी का व्यवस्थाओं के प्रति विश्वास तोड़ दिया और इसलिए हमने व्यापक रूप से भ्रष्टाचार के खिलाफ एक जंग छेड़ा है।
पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह भारत का स्वर्णिम कालखंड है। दो हज़ार सैंतालीस विकसित भारत की प्रतीक्षा कर रहा है। बाधाएं, रुकावटें और चुनौतियों को परास्त करते हुए नए संकल्प के साथ देश चलने के लिए प्रतिबद्ध है। मेरे विचारों में कोई झिझक नहीं है, मेरे सपनों के सामने पर्दा नहीं है।
अगर चालीस करोड़ आजादी के सपने को पूर्ण कर सकते हैं, आजादी लेकर के रह सकते हैं, तो एक सौ चालीस करोड़ देश के मेरे नागरिक अगर संकल्प लेकर के चल पड़ते हैं तो चुनौतियां कितनी भी क्यों ना हो, हर चुनौती को पार करते हुए हम ट्वेंटी फोर्टी सेवन विकसित भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं।
लाल किले के प्राचीर से पीएम मोदी ने रक्षा क्षेत्र और टॉय मैन्युफैक्चरिंग के परिवर्तन पर भी अपनी बात रखी। उन्होंने बांग्लादेश के मौजूदा राजनीतिक संकट सहित कई घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की भी चर्चा की। लाल किले के प्राचीर से ये पीएम मोदी का सबसे लंबा स्वतंत्रता दिवस भाषण था। Bureau report, Bharat Express.
तो भारत का सवाल में आज इन्हीं महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात करेंगे। वरिष्ठ पत्रकार, नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के प्रेसिडेंट रास बिहारी जी मेरे साथ जुड़ रहे हैं। रास बिहारी जी, आपका स्वागत है। सारिका सिंह, प्रवक्ता कांग्रेस, मेरे साथ जुड़ रही हैं। रत्नाकर सिंह जी बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, वो मेरे साथ जुड़ रहे हैं। तारिक खान साहब, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी, मेरे साथ जुड़ रहे हैं। आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं और सबसे पहले स्वाधीनता दिवस की आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं। रास बिहारी जी, शुरुआत में आपसे करना चाहूंगा, भ्रष्टाचार और परिवारवाद, ये तो खैर हम लंबे समय से सुनते आए हैं। परिवारवाद वाले विषय पे हम बाद में आएंगे, लेकिन मैं भ्रष्टाचार पर आपसे ये ज़रूर पूछना चाहूँगा कि हम एक ऐसे दौर में जीते हैं और समाज के इन हालात में जीते हैं जहां पर किसी भी काम के लिए मिठाई देना, मिठाई के लिए कुछ मिल जाए, ये एक परंपरा सी बन गई है और वो स्वीकृति भी है, उसमें आम लोगों की भी स्वीकृति है। भ्रष्टाचार की जड़ें इतनी गहरी हैं कि ऐसा लगता है कि इससे लड़ाई के लिए कौन सी तकनीक इस्तेमाल होगी और प्रधानमंत्री मोदी ऐसा क्या करेंगे कि भ्रष्टाचार को को लेकर जो वो चिंता जता रहे हैं तीसरे टेन्योर में भी, उसमें वो कुछ कारगर कर गुजरेंगे।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि पिछले दस साल के राजकाज में जिस तरह से केंद्रीय सरकार के मंत्रालय हों, विभाग हो, एक भ्रष्टाचार पे रोक तो लगी है। और हम ये जानते भी हैं कि कुछ ऐसे लोग जो भ्रष्टाचार में पाए गए थे उनके खिलाफ कार्रवाई भी हुई है।
लेकिन अभी निचले स्तर पर, जैसे उन्होंने कहा कि राज्य सरकारों में निचले स्तर पर अभी भ्रष्टाचार लगातार कायम है। और खासतौर से हम अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, जहां ये कहा जाता है कि ब्यूरोक्रेसी और पुलिस प्रशासन पर बहुत हावी है और नेताओं की नहीं चलती है, वहां भी कुछ हद तक कई मामलों में ये देखा गया है कि भ्रष्टाचार अभी चल रहा है। सरकारी अफसर भी रिश्वत मांगते हैं, चाहे बिजली विभाग का मामला हो, चाहे पुलिस विभाग का मामला हो, चाहे शिक्षा विभाग का मामला हो, इस तरह की शिकायतें अभी लगातार लोग करते रहते हैं। हाँ, इतना इतना जरूर है कि खुद प्रधानमंत्री की छवि बहुत ईमानदार राजनेता की बनी है, लेकिन अभी निचले स्तर पर, क्योंकि ठीक है अभी सी बी आई, ई डी और अन्य जांच एजेंसियां कार्रवाई कर कर रही है, लेकिन जो लोगों की मानसिकता है, तो लोग आते ही इसी इसीलिए हैं कि हमको तो पैसा ही कम कमाना है, क्योंकि हम देखते हैं जो भी यू पी एस सी या पुलिस या सरकारी महकमों में जहाँ जाते हैं, उनकी इच्छा ये होती है कि वहां हमें पैसा कमाना है।
ये एक आप जो बात कह रहे हैं ना, बड़ी गंभीर बात है कि मोटा पैसा खर्चा किया जाता है किसी भी तरह की पढ़ाई की। ये बात सिर्फ यू पी एस सी तक सीमित नहीं है, हम अन्य व्यावसायिक पढ़ाइयों में भी देखें तो खूब पैसा लगाया जाता है। तो उसमें एक उम्मीद बात के लिए यही रहती है कि मोटा पैसा कमाया भी जाएगा, ये बात सही है, और उसमें फिर भ्रष्टाचार का पुट आ जाता है। रत्नाकर जी, सिंगापुर ने इस पर बहुत काम किया और उन्होंने एक मॉडल जो बनाया था अपना बेसिक, हालांकि क्योंकि चालीस पैंतालीस साल ही हुए हैं लेकिन आज उनका डेवलपमेंट बहुत आगे, हालांकि वो एक शहरनुमा देश है इसलिए बहुत ज़्यादा कंपेयर नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके कुछ मॉडल्स को आदर्श के तौर पर देखा जा सकता है जिसमें भ्रष्टाचार भी है। उन्होंने ज़्यादातर चीज़ों को सरकारी रखा, उन्होंने एजुकेशन पर ज़्यादा ध्यान दिया, उन्होंने नेताओं की खास तौर पर सैलरीज को बड़ा हाई रखा ताकि, क्योंकि भ्रष्टाचार की जड़ वो, वो मानते थे। ये उनका मॉडल रहा है। मैं ये जानना चाहता हूं कि भ्रष्टाचार, परिवारवाद, ये समस्याएं हैं, चिंता का विषय है, लेकिन इस पर ठोस हो क्या? इसको लेकर हम अब भी ये कहते हैं कि हम कुछ करेंगे कुछ करेंगे, लेकिन क्या करेंगे, क्या किया जा सकता है, इस पर हम लोग सब शून्य हो जाते हैं।
देखिए प्रवीण जी, भ्रष्टाचार एक ऐसी चीज है जिसको जिसकी मानसिकता जो है वो नेताओं के ऊपर या ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनके अंदर घर कर चुकी है, और जब वो सत्ता में आते हैं या
आप आ, आपकी आवाज नहीं सुन पा रहा हूं, संपर्क टूट गया है, मैं आपसे फिर पुनः संपर्क करके फिर से बात करने का प्रयास करेंगे। तारिक भाई, आप आपका टेक में जानना चाहूंगा, परिवारवाद और भ्रष्टाचार जब बोला जाता है तो हाल के दिनों में जो कार्रवाइयां विपक्ष पर हुई हैं या विपक्ष जिसको लेकर मुद्दा बनाता रहा है, उससे ऐसा लगता है सीधा हमला कहीं ना कहीं विपक्ष पर किया जा रहा है, लेकिन ओवरऑल देश की तरक्की के लिए देखा जाए तो ये दोनों ही बड़े इंपॉर्टेंट मुद्दे दिखाई देते हैं, इन पर रोक लगनी चाहिए। आपका टेक क्या है समाजवादी पार्टी का?
देखिए, बातें तो बहुत सी होती हैं। अब अगर लिस्ट गिनाने लगे तो बीजेपी के तमाम यूपी में इनके दो तीन पार्टनर, चार पार्टनर, जयंत सिंह, जयंत चौधरी, ओपी राजभर, संजय निषाद, अनुप्रिया, सब परिवारवादी। तो आप पहले खुद में उस चीज को इंप्लीमेंट करिए, पहली बात। दूसरी बात, प्रधानमंत्री ने कहा कि एक लाख युवाओं को राजनीति में लाएंगे। कैसे? कैसे? जैसे मैंने कहा ये पेन उठाऊंगा तो मैं ऐसे उठाऊं, उसका आपने प्राविधान किया है बजट में? संघ का जो छात्र संघ है उसका क्या हाल है? कैसे लाएंगे? आसमान से उतारेंगे, किसी प्लेनेट से बुलाएंगे, मार्स से बुलाएंगे कि आ जाओ युवा लोग आ जाओ। दस युवा जो पच्चीस से पैंतीस के बीच में हैं, उसमें से तीन एनडीए के हैं और सात इंडिया गठबंधन के हैं। तो युवा प्रतिनिधित्व तो सांसद में, संसद में या स्टेट असेंबली में, जब आपने टिकट ही नहीं दिया तो युवा पहुंचेंगे कैसे? अब आप कह देते हैं हवाई भाषण में कि एक लाख युवा को हम लोग राजनीति में लेके आए। बड़ा गंभीर सवाल है, कैसे, क्या तरीका होगा? क्या स्कूल खोले जाएंगे जहां से उनकी भर्ती होगी? आप जो रिसेंट उदाहरण है, अभी चुनाव हुआ, आपके दो ही तीन लोग उस एज में, अब कहां तक युवा कहलाता है ये अच्छा।
ये सुझाव कैसा लगा आपको? चलिए उसके मैकेनिज्म पर तो सचमुच विचार करना चाहिए, मेरा भी मत यही है, लेकिन ये सुझाव कैसा लगा आपको?
हाँ हाँ, मैं किसी सुझाव को बोगस मानता हूं until and unless it has been supported with facts.
अच्छा, अगर Samajwadi party को ऐसा कोई प्रपोजल रखना हो कि नॉन पॉलिटिकल बैकग्राउंड के एक लाख युवाओं को मौका दिया जाएगा तो ये कैसा साउंड करता है?
Bogus. देखिए, समाजवादी पार्टी में लोग परिवार के भी हैं और गैर परिवार के भी हैं। सैंतीस सांसद जीते हमारे, उसमें परिवार के भी हैं और गैर परिवार के भी हैं। हम ये कहते हैं कि युवाओं को लाने के लिए जब बीजेपी चिल्ला रही है, हम तो युवा को लेके आते हैं। हमारे यहां तो पच्चीस साल के दो सांसद, ये है पुष्पेंद्र सरोज और प्रिया सरोज, पच्चीस पच्चीस साल की। आप बताइए, मैंने बताया ना, तो आपको लाने के लिए उनको चुनाव लड़ाना पड़ेगा, प्रक्रिया है। अब आप कहोगे कि चले आओ ऊपर से आसमान से उतर आओ तो उतरेगा कोई नहीं। युवाओं को आगे लाना पड़ेगा। नेताजी ने, हमारी पार्टी ने हमेशा युवाओं को टिकट दिया। वो परिवारवाद एक अलग डिस्कशन है, युवा को, हाँ, युवा को लेके आना अलग डिस्कशन है।
ठीक है, मैं जरा ओपनिंग कमेंट सभी का ले लेता हूं। आ, मैं मैं कांग्रेस जी जी मैं कांग्रेस प्रवक्ता को भी इसमें शामिल करना चाहूंगा।
ये दो डिस्कशन है।
सारिका जी, एक लाख गैर पॉलिटिकल बैकग्राउंड के युवाओं को मौका दिया जाएगा, ये सुझाव सुनने में अच्छा लगता है, आप आपकी राय क्या है इस पर?
जी प्रवीण जी, सबसे पहले तो आप सभी को, पूरे देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं।
देखिए, जो आज का भाषण प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से बोला, दो हज़ार चौदह से लेकर के आज तक का जो भाषण हम लगातार उनका सुनते आ रहे हैं, कुछ भी उसमें नई चीजें हमें नहीं मिलती हैं। हर बार वो हर साल ग्यारहवीं बार इस बार आए हैं, हर साल लाल किले पे खड़े होकर के इस तरीके के भाषण वो देते हैं। उन भाषण को सुनकर के कहीं भी ये नहीं लगता कि ये इस देश के प्रधानमंत्री का भाषण है या कोई चुनावी रैली चल रही है। आप देखिए, जिस परिवारवाद की और जिस भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, दो महत्वपूर्ण मुद्दे आपने अभी छेड़े हैं, मैं दोनों के ऊपर ही वन बाय वन आपको बताना बात करना चाहूंगी। सबसे पहले भ्रष्टाचार का मुद्दा लीजिए। जब दो हज़ार चौदह में ये सरकार में आए थे, लाल किले पर पहली बार ध्वजारोहण किया था, आप उनके भाषण को सुनिए और भ्रष्टाचार पर इन्होंने बहुत तेजी से प्रहार करने के और भ्रष्टाचार को जड़ से मिटाने की इन्होंने बात की थी। आप पिछले अगर इनके दस साल के कार्यकाल को देखें तो शायद तीस पैंतीस तो ऐसे पॉलिटिकल जो लोग हैं, राजनेता हैं, उनकी सूची आपके पास, मेरे पास, हर एक हिंदुस्तान के हर एक नागरिक के पास वो सूची है कि जिसमें सिर्फ हजारों लाखों रुपए नहीं, करोड़ों रुपए का उनके ऊपर चार्जेस थे भ्रष्टाचार के, और फिर उनको किसी तरीके से कोई डर दिखा करके उनके ऊपर ई डी बना करके या इनकम टैक्स का केसेस बना करके या कोई भी इनके और एजेंडे रहे हों, उनको उन पर अप्लाई करके और उनको फोर्सफुली अपनी पार्टी में मिला लिया गया, उनका जो पॉलिटिकल जो उनका इन्फ्लुएंसेस थे उनका फायदा लेने के लिए।
जी जी ठीक है, एक आप सिलेक्टिव कार्रवाई की बात और आरोप हमेशा से लगाते रहे हैं कि ई डी की कार्रवाई हो रही है लेकिन सिलेक्टिव है, ये एक बड़ा आरोप विपक्ष का हमेशा से रहा है।
और जैसे ही वो इस पार्टी में आए, जैसे ही इस पार्टी में आए वो।
रत्नाकर जी, सीधा सवाल आपकी तरफ, समाजवादी पार्टी कांग्रेस दोनों की तरफ से आया। पहले तो कहां से ले आएंगे एक लाख लोगों को, कैसे अश्योर करेंगे, और फिर आपके ही कई सहयोगी दल हैं जिनमें परिवारवाद खूब उत्तर प्रदेश का, जयंत चौधरी का, अनुप्रिया पटेल का तमाम जिक्र तारिक भाई ने किया, आपका टेक।
देखिए प्रवीण जी, सबसे पहले तो मैं यही कहूंगा कि जो लोग प्रश्न उठा रहे हैं कि कहां से एक लाख नौजवान जो है राजनीति में आएंगे, जो जिनका पारिवारिक बैकग्राउंड राजनीतिक नहीं होगा, तो मैं ये बता दूं, मेरे जैसे तमाम करोड़ों युवा जो इस देश में हैं, जो ये चाहते हैं कि राजनीति में उनकी सक्रियता बढ़े और वो स्वच्छ सुथरी राजनीति में आए और समाज को एक नई दिशा दे। इसमें कोई आ, ये कोई चुनौतीपूर्ण कार्य नहीं है कि हम एक लाख नहीं करोड़ों युवाओं को इस मैदान में ला सकते हैं, अगर आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो। लेकिन समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी ये कभी नहीं चाहेगी कि जो है नए लोग आए। ये तो वो लोग हैं जिनके आद औलाद तकों के लिए ये भ्रष्टाचार के माध्यम से परिवार माध्यम का जो पराकाष्ठा है वो देखने को मिला है कि इनका इनका पिता अगर अध्यक्ष है तो इनका पुत्र ही अध्यक्ष होगा और आने वाली पीढ़ी ही उस पार्टी की अध्यक्ष होंगे। तो ये ये कभी नहीं ये आ, कहेंगे कि नए लोगों को लाओ और उनको आगे बढ़ाओ, उनको अध्यक्ष बनाओ, उनको मुख्यमंत्री बनाओ, उनको प्रधानमंत्री बनाओ, ये कभी नहीं कहेंगे, क्योंकि इतिहास गवाह है कि लालू प्रसाद यादव इतिहास
पर इनका ये कहना है कि आपके साथ जब ऐसे लोग आ जाते हैं तो वो वो एक्सेप्टेबल हो जाते हैं, आपके साथ आ गए तो एक्सेप्टेबल है।
नहीं। देखिए, सबसे बड़ी चीज ये है प्रवीण जी भारतीय जनता पार्टी की अगर मैं बात कर लूं तो भारतीय जनता पार्टी में एक सामान्य कार्यकर्ता भी प्रधानमंत्री पद तक पहुंच सकता है। परिवारवाद यहाँ पे कोई नहीं है। अध्यक्ष जो पार्टी का होगा उसका अगला अध्यक्ष उसके किसी भी वो पुत्र नहीं होगा उसका, या आप परिपाटी उठाकर देख लीजिए, चाहे कोई पिता अध्यक्ष नहीं बना है या पुत्र फिर उसकी गद्दी नहीं संभाला है। बात यह है कि अगर कोई राजनीतिक पार्टी जो इस तरह का जिनका बैकग्राउंड रहा है, अगर वो हिस्सेदार बनना चाहते हैं भारत की प्रगति में, अगर वो हम हमारे साथ हमारी सोच के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं और और वो यदि योग्य हैं, योग्यता सबसे बड़ी चीज है, और यदि वो योग्य है तो निश्चित रूप से हम भारत की भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए उनको सहभागिता बनाएंगे ही बनाएंगे।
तो उन्हें अवसर दिया जाएगा। सारिका जी, संक्षेप में आप कुछ कहना चाह रही हैं? आज माफी चाहूंगा, एड्स जो हैं उसका भी प्रेशर मेरे ऊपर बहुत ज्यादा रहता है और मैं चर्चा में आप लोगों को रोकना नहीं चाहता। सारिका जी संक्षेप में।
प्रवीण जी बिल्कुल, रत्नाकर जी जो बात कह रहे हैं, उनको बीजेपी का, उन्होंने कहा कि मैं अगर बीजेपी की बात करूं तो वो बीजेपी के प्रवक्ता हैं तो बीजेपी की ही बात करेंगे। और जो ये कह रहे हैं कि दूसरी पार्टियों की बात कर रहे हैं, चाहे समाजवादी पार्टी की चाहे कांग्रेस पार्टी की बात करें, मैं कांग्रेस पार्टी की आपको बात बताती हूँ कि एक सौ पच्चीस साल एक सौ पैंतीस साल का जो हमारा इतिहास है, एक बार जरा इनको उठा करके देखें कि कितने परिवार से लोग वहां पर अध्यक्ष रहे। इस तरीके की बातें करना, एक फेक नैरेटिव देश में बनाए रखना। और आप आप इनसे पूछे ना, अभी स्टार्टिंग कमेंट के अंदर तारिक भाई बता रहे थे कि जो इनके अलायंसेज हैं उत्तर प्रदेश के अंदर वो कौन कौन सी पार्टी से आए हुए हैं। आज कांग्रेस पार्टी के जो अध्यक्ष हैं खड़गे जी, ये बात कर रहे हैं एक सामान्य व्यक्ति की, जो व्यक्ति पार्षद से लेकर के आज कांग्रेस पार्टी का, जो कांग्रेस पार्टी
हाँ, ये एक परिवर्तन आया तो ये इस पर भी ये कहा जाता है कि ये
मैं जवाब देना
का अध्यक्ष
दबाव में था,
चाहूंगा प्रवीण जी,
बन गया।
ये ये क्या दबाव
देखिए प्रवीण जी, कहा
जवाब देना चाहूंगा।
मैं मैं आ रहा हूं रत्नाकर जी, मैं चाहता हूं थोड़ा विस्तार से, क्या होगा अधूरा सा रह जाएगा।
कहा कौन जाता है, कौन कहता है, कहने वाले तो यही लोग हैं ना जो फेक नैरेटिव बना करके और दुनिया देश को भ्रमित करते हैं।
तारिक भाई भी कुछ कहना चाहते हैं, राज बिहारी जी जैसा सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ बैठे हुए हैं, वो भी निश्चित तौर पर इस पर कुछ कहना चाहते हैं। रत्नाकर जी, ये बात सही है कि भ्रष्टाचार को लेकर, परिवारवाद को लेकर, परिवारवाद का तो जब भी मामला आता है तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये एक पॉलिटिकल नैरेटिव की बात हो रही है, कांग्रेस पर सीधा हमला हो रहा है, या जैसा आपने अभी समाजवादी पार्टी प्रवक्ता को भी इंगित करते हुए कुछ बातें कही हैं, लेकिन भ्रष्टाचार को लेके प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा, ये सवाल बार बार उठता है। इस पर चिंता जाहिर करने भर से कैसे काम चलेगा?
प्रवीण जी, मैं आपके प्रश्न का जवाब देता हूं, लेकिन मैं कांग्रेस पार्टी की बैठी हुई प्रवक्ता जो कह रही थी कि कितने लोग गांधी परिवार से अध्यक्ष हुए हैं और अभी खड़गे जी अध्यक्ष हैं, वो सारी चीजें मैं आपको थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहता हूं कि देखिए, जब से नेहरू जी प्रधानमंत्री बने उसके बाद से पूरी पार्टी पे वर्चस्व ही गांधी परिवार का ही रहा। नेहरू जी के बाद इंदिरा जी गांधी परिवार का परिवार से थी, उनका वर्चस्व रहा। उसके बाद राजीव जी का पार्टी अध्यक्ष रहे, उनका भी वर्चस्व रहा। उसके बाद सोनिया गांधी आई, उनका भी वर्चस्व रहा। उसके बाद राहुल गांधी आए, उनका भी वर्चस्व, अभी भी वो पार्टी प्रमुख के तौर पे हर निर्णय वही लेते हैं। और यहां तक कि खड़गे जी की बात कह रही थी, आम जनता की बात कह रही थी, आम कार्यकर्ता की बात कह रही थी, सदन में पूरे सदन में जब लाइव चर्चा चल रही थी उस समय खड़गे जी ने सोनिया जी की तरफ से इशारा करके कहा, मुझे तो बनाने वाले सोनिया जी हैं, मैं आज जो कुछ भी हूं सोनिया जी की वजह से हूं। तो इस तरह पार्टी अध्यक्ष का कहना अपने आप में यह दर्शाता है कि पार्टी अध्यक्ष महज एक कठपुतली बनकर रह गया है और रिमोट कंट्रोल से उन्होंने सरकार को चला।
देखिए, एक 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 पॉइंट सबमिशन अगर आपकी इजाजत हो तो रत्नाकर जी, आपकी इजाजत से एक बात कहना चाहूंगा। आप दोनों पार्टियों को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं, आप राजनीति के अच्छे छात्र भी हैं, लेकिन सोनिया जी कभी राजनीति में नहीं आना चाहती थी, कांग्रेस की मजबूरी थी, उनको लाया गया, मनाया गया, बच्चे छोटे थे, आपको याद होगा सीताराम केसरी और नरसिम्हा राव वाला एक काल भी कांग्रेस ने देखा है, कांग्रेस को फिर से रिवाइव करना, U P A one U P A two चलाना, तो ये राजनीति में कई बार आवश्यकता भी होती है और हम देखते हैं कि आज उससे कांग्रेस को फायदा भी हुआ। हालांकि ये बात भी सही है कि एक नैरेटिव जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रखा गया वो कहीं ना कहीं कांग्रेस को भारी भी पड़ा है और उसका आप इस्तेमाल करते हैं, इसलिए कहा जाता है कि ये पॉलिटिकल नैरेटिव तक सीमित है बात।
देखिए प्रवीण जी, आप जिस नरसिम्हा राव की बात कह रहे थे और सोनिया गांधी की बात कह रहे हैं, मैं आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी में हमेशा योग्यता को दरकिनार किया गया। अब नरसिम्हा राव की सरकार सरकार जो नरसिम्हा राव हैं, उनकी सरकार का कायल आज भी भारतीय जनता पार्टी भी रही है, उनकी नीतियों की कायल रही है। और आपने देखा कि नरसिम्हा राव को को हटा करके और सोनिया गांधी को जो है वो पार्टी का पूरा जो है दारोमदार दिया गया। ये ये दर कहीं ना कहीं दर्शाता है ना कि योग्यता को दरकिनार किया गया है। और बाकी पार्टियों का भी मैं हाल बता दूं, बाकी पार्टी जितने भी इंडी गठबंधन के लोग हैं वो सब अपने बेटों को ही और बेटियों को बढ़ाने के आगे हैं। अब आप दे दीजिए, देख लीजिए लालू प्रसाद यादव जो कहते हैं कि भ्रष्टाचार में आरोपी आरोप तय है और सजा भी काट चुके हैं और सजा याफ्ता भी रह चुके हैं, वो अपने बेटे बेटियों को टिकट देते हैं और लड़ाते हैं। समाजवादी पार्टी की बात कर लूं तो आज के डेट में संसद में पांच इनके परिवार से सांसद है, तो आप कह सकते हैं कि परिवारवादी की परिवारवाद की पराकाष्ठा है।
ठीक है तारिक भाई, आ, संक्षेप में संक्षेप में रत्नाकर जी।
आप ममता बनर्जी, मैं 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 दो तीन एक, एक दस सेकंड और लूंगा, दस सेकंड, दस सेकंड बस।
हाँ जी जी
ये ये जो भाई भतीजावाद वाली पार्टियां हैं ना, इनकी बात मैं बता, ममता ममता बनर्जी भी अपने भतीजा को पार्टी का पूरा दारोमदार दे चुकी हैं, मायावती जी अपने भतीजे को पूरा दारोमदार दे चुकी हैं, बाला साहब ठाकरे के पुत्र को शिवसेना का अध्यक्ष बनाया गया, शरद पवार अपनी बेटी को आ, सुप्रिया सुले को अध्यक्ष बनाते हैं और मुख्यमंत्री बनाने की चेष्टा कर रहे हैं।
ठीक है, मैं मैं जानता हूँ पूरी फहरिस्त, मेरे मेरे मन में बहुत चीजें आ रही, मैं आप लोगों का समय बाय नहीं करूंगा।
तो कहीं ना कहीं यह दर्शाता है ना कि अपने परिवार को आगे बढ़ाने के लिए।
तारिक भाई फटाफट थोड़ा संक्षेप में पॉइंट टू पॉइंट बात हो।
ये नरसिम्हा राव की नीतियों का बड़ा आदर करते थे। अच्छा साहब, वक्फ एक्ट जो है उसको नरसिम्हा राव ही लेके आए, बदलना चाहते हैं आप, आदर करना, वाह sir good. Worship act Narasimha Rao लेके आए, वर्शिप एक्ट कि जो स्थिति है वही बरकरार है। बड़ा आदर कर रहे हो साहब, मजा आ गया। एक कहावत है, ना खाता ना बही, और जो उन भैया कहीं वही सही, गांव में कहते हैं, उसको मैं बदल देता हूं, ना खाता ना बही और जो मोदी जी कहीं वही सही। कैसे, कहां से निकली ये डेफिनेशन कि पार्टी का अध्यक्ष बनेगा तभी परिवारवाद होगा? आप मंत्री बनाओ, आप उनको सांसद बनाओ तो परिवारवाद। सारे बीजेपी के इनके जो विधायक हैं सारे उत्तर प्रदेश में, उनके लड़के प्रतिनिधि बने हुए हैं क्षेत्र में, सांसद के लड़के सांसद प्रतिनिधि बने हुए हैं, घूम रहे हैं गाड़ी लेके, सब ठेकेदारी कर रहे हैं, वो परिवारवाद। कहां से आई ये डेफिनेशन? मोदी जी ने कह दिया, हो गई डेफिनेशन। बाउंड है क्या मानने के लिए? भाई एक कानून बना दो, पारित करवा दो। और मोदी मोदी से आपने बहुत टाइम दिया रत्नाकर साहब को, भाई गलत हम लोगों को भी दे, गलत है।
ठीक है, मैं नहीं नहीं इंटरेस्टिंग है आपका पॉइंट, मैं तो समर्थन कर रहा हूं आपकी बात का, आप अच्छी बात बोल रहे हैं।
एक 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 कानून बना दीजिए जिसको नाम ऐसा दीजिए कि मोदी की कथनी और हम लोगों को माने। डेफिनेशन वही मानी जाएगी जो वो कह देंगे। कहां से आई डेफिनेशन, कैसे निकाला आपने? परिवारवाद सीधे से समझने की बात है कि किसी भी परिवार के लोगों को आप प्रमोट करें, हम मानते हैं हमने किया है। आप कहते हो हमने नहीं किया, भैया हमने नहीं किया, ये क्या झूठ है? अभी आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं आपके चैनल का पंद्रह नाम गिनाकर, मैं टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता। दिन भर लोग मोबाइल लेकर ये पंद्रह बीस नाम देखा करते हैं, ये उनके धूमल के बेटे ठाकुर और ये पंकज सिंह, ये सब वेस्टेज ऑफ टाइम, चैनल का वेस्टेज ऑफ टाइम।
ठीक ठीक ठीक,
मैं नहीं मानता उस पर डिस्कस करना। हमारे यहां भी है, आपके यहां भी है। अब एक लास्ट बात कह रहा हूं, आपने कहा हमने परिवार के पांच लोगों को चुनाव लड़ाया। लोकतंत्र में परिवार वोट नहीं देता, जनता वोट देती है। आपके पास तीन, दो डिप्टी सी एम और एक सी एम है, आइए लड़िए खिलाफ में, कौन रोक रहा है? हरा दो हमारे परिवारवाद को, जवाब दे दो, हरा दो, हरा दो भाई, हरा दो,
हाँ ठीक है ठीक है, वैलिड पॉइंट है आपके, सही पॉइंट है। मैं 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 आपके पॉइंट डिफर, लेकिन इंटरेस्टिंग चीजें आप लेकर आए।
हरा दो हमारे परिवारवाद को। जनता जनता को, जनता के सामने चलते।
रत्नाकर जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन मैं राजबिहारी जी के पास जाना चाह रहा हूं। मैं जानता हूं कि वो उन्होंने काफी कुछ लिखा भी है इन बिंदु इन मसलों पर, मैं उनको पढ़ता भी रहा हूं। आप अगर संक्षेप में अपनी बात को कहें तो ठीक, नहीं तो मैं राजबिहारी जी के पास जाता हूं।
नहीं नहीं बिल्कुल, परिवारवाद देखिए, परिवारवाद जो है भ्रष्टाचार को जन्म देती है और ये इसका सीधा सा उदाहरण और उदाहरण यही देखने को मिलता है कि जो मुलायम सिंह यादव कभी साइकिल पे चला करते थे और समाजवादी समाजवाद का झंडा जो उठा करके लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे, आज उनके पुत्र पांच पांच करोड़ की गाड़ियों में बी एम डब्ल्यू में घूमते हैं। ये क्या दर्शाता है? अपने परिवार को, अपनी तिजोरी को भरने के लिए अपने परिवार को आगे बढ़ाने की चेष्टा करते हैं। और ये भाई साहब बड़ा स्पीच की बात करते हैं।
ठीक है, अब मैं जरा एक न्यूट्रल व्यू ले लेता हूं। मैं जानता हूं ये ये अनंत अनंत काल तक चल सकती चर्चा, तारिक भाई भी अभी इस पर कुछ ना कुछ कह ही देंगे, लेकिन राजबिहारी जी व्यवहारिक पहलू बताइए। डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बन सकता है। ये बात अलग है कि पत्रकारों के बच्चों को पत्रकार कम बनते देखा है या बनवाना नहीं चाहते, घर में झगड़ा हो जाता है, नेताओं के चक्कर में ये क्यों परिवारवाद की बात आ जाए?
देखिए, मुझे याद आ रहा है कि एक बार प्रधानमंत्री ने, नरेंद्र मोदी ने ये कहा था कि अगर कोई व्यक्ति जिसमें दमखम है, राजनीति में कुछ करना चाहता है और उसके परिवार का कोई राजनीति में है तो वो परिवारवाद नहीं है। लेकिन आज उन्होंने एक नई बात कहा कि जिसके परिवार का कोई भी व्यक्ति राजनीति संबंध नहीं है, हम ऐसे एक लाख युवाओं को आगे लेकर आएंगे।
हम्म
अब ठीक है, ये कैसे आगे लेके आएंगे? हाँ, लेकिन देखिए इतना जरूर है कि हमने कई चुनाव देखे हैं, कई राज्यों के विधानसभा चुनाव देखे हैं दो हज़ार चौदह के बाद में, जहां जहां मजबूरी है वहां परिवारवाद को टिकट भी मिली है।
जी,
लेकिन बहुत सारी सीटें ऐसी हैं, जैसे जैसे मध्य प्रदेश में यह कह दिया गया था कि, राजस्थान में भी कहा गया कि एक परिवार के एक व्यक्ति को टिकट मिली। हमने हमने दिल्ली में भी देखा है, अगर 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 हम दो हज़ार सत्रह के नगर निगम की चुनाव की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कहा गया था कि जिस परिवार का कोई भी व्यक्ति अगर नगर निगम का सदस्य रहा है या चुनाव लड़ा है, उसके परिवार के सदस्य को टिकट नहीं मिलेगी, और नहीं दी गई। तो इस बात पे इस बात की प्रशंसा की जानी चाहिए कि राजनीति में नए लोगों को लाने के लिए अगर इस तरह की योजना है तो उस, उस तो उसका स्वागत किया जाना चाहिए।
पर ये डेफिनेशन में कई अच्छे लोग वंचित भी नहीं हो जाते क्या? कहीं ऐसा हो सकता है परिवार में कोई अच्छा नेता निकल रहा हो, परिवार में कोई अच्छा नेता निकल रहा हो, वंचित हो जाएगा।
दे, दे, देखिए मैं मैं देखिए मैं तिवारी जी, मैं एक और बात कहना चाहता हूँ।
जी जी बोलिए।
तो इस तरह के उदाहरण देते हैं। अब जैसे अगर कलकत्ता में एक बहुत बुरी घटना हुई, तो कलकत्ता में अगर घटना हो गई है तो हाथरस में हुआ है, तो उस घटना का आप महिला के साथ अगर इस तरह की घटना पूरे देश में होती है तो सभी राज्य की सरकारों को, जिनके पास कानून व्यवस्था है, अपनी भूल स्वीकार करते हुए अपराधी को जल्द से जल्द से जल्द गिरफ्तार करके जल्द से जल्द सजा दिलाने की व्यवस्था करनी चाहिए, ना कि इस पर राजनीति करनी चाहिए। चाहे कहीं का भी मामला हो, चाहे उत्तर प्रदेश का मामला हो, चाहे पश्चिम बंगाल का मा, मा, मामला हो, अगर नारी की अस्मिता के साथ अगर कोई खिलवाड़ होता है तो उसका उदाहरण ये नहीं देना चाहिए कि अगर मणिपुर में हो रहा है तो तो कलकत्ता में भी जाएगा।
ठीक है ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात, पॉइंट सही है।
तो
पॉलिटिकली इसी तरह के बिंदु आते हैं आमतौर पर। जब भी मैं प्रवक्ताओं से बात करता हूं तो वो सवाल के बजाय दूसरे की कमियों की लिस्ट सुनाते हैं और ये दोनों पक्षों से होता है। सारिका जी, आप कुछ कहना चाह रही हैं?
जी बिल्कुल, मैं रत्नाकर जी की बात ही कहना चाह रही थी कि एक तो इन्होंने कहा कि खड़गे साहब ने पार्लियामेंट में ये कहा कि मुझे सोनिया जी की वजह से हूँ, तो देखिए आपको कैसे इस बात की शर्म आ सकती है, मुझे समझ नहीं आता कि जिस व्यक्ति ने जीवन में हमें कोई मौके दिए हैं, जिस व्यक्ति की वजह से हम आज जहाँ हैं, और उस हमसे जो उम्र में बड़ा है उसके प्रति अगर हम अपना आदर सम्मान प्रस्तुत करते हैं। तो ये हमारी हिंदुस्तान की परंपरा है। दूसरी बात, अगर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो मैं बिल्कुल ये कहना चाहती हूँ कि पिछले दो हज़ार चौदह से लेकर के आज दिन तक मेरे ख्याल से आप एक राय शुमारी करवा लीजिए और पता कर लीजिए कि बीजेपी के अंदर आज पार्टी का प्रमुख कौन है, ये कोई बता सकता है क्या? कितने परसेंट लोगों को पता है? बीजेपी का मतलब मोदी, मोदी का मतलब बीजेपी। तो जिसने वोट ही सिर्फ मोदी के नाम से मांगा है वो ये बातें कर रहे हैं कि एक पार्टी के अंदर वर्चस्व की बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं कि उस पर गांधी परिवार का वर्चस्व था। अरे आप कौन से मुंह से ये बातें कर रहे हैं?
ठीक है, मैं मुझे लगता है आपके पॉइंट पर तारिक खान साहब ने जो बात कही है वो ज्यादा ज्यादा समझ में आती है कि भैया ठीक है, हम तो परिवार की तरफ से उतार रहे हैं, वोट तो जनता को देना है, आप गैर परिवार के लोग उतार दो, हम परिवार के उतारेंगे, जनता तय कर लेगी किसको पसंद किया नहीं किया।
आप कौन से मुंह से बात कर रहे हैं? कौन से मुंह से बात कर रहे हैं आप? और ब्रजभूषण की, प्रवीण जी, ब्रजभूषण।
तारिक भाई, इससे तो आप भी इनकार नहीं करेंगे, भ्रष्टाचार एक चुनौती है, कुछ करना चाहिए, क्या करें?
सरकार कंक्रीट स्टेप उठाए।
जी, जैसे
कंक्रीट स्टेप में कंक्रीट स्टेप में क्या हो सकता है, ये निर्णय सरकार का है। हमारे बहुत से सुझाव तो मानते हैं नहीं, लेकिन फिर भी जैसे फिर भी जैसे फिर भी आपने जो आपने ले रखा है अपना जैकेट है, उसको मैं मोदी जैकेट कहता हूं।
जैसे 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 हम्म
तो सबसे पहले वो जो जैकेट देकर आप प्रफुल्ल पटेल, नारायण राणे, इन जैसे लोगों को अदृश्य कर देते हैं, ये बंद कर दीजिए पहले बात। तो वो जैकेट बांटना बंद कर दीजिए। एक काम, छोटे स्तर पर भ्रष्टाचार बहुत, छोटे स्तर मतलब पुलिस विभाग में, और पुलिस को राज्य ही देखेगा, बाबू स्तर पर बहुत भ्रष्टाचार है। आप सिर्फ बात कर कर उसको कम नहीं कर सकते, आपको बहुत स्टेप लेना पड़ेगा और ये बहुत धीरे धीरे होगा। ये भी मैं कह रहा हूं, एक दिन में न मोदी जी कर सकते हैं, हमें कल सत्ता दे दीजिए, हम भी नहीं कर सकते ना, एक दिन में होगा। ये बड़ा ट्रांजिशनल प्रोसेस है, इसमें बड़ी गंभीरता से विचार करना पड़ेगा। अब यहां होता क्या है कि ये कहकर कि समाजवादी लोग, कांग्रेसी, इंडिया गठबंधन सब भ्रष्टाचारी थे, लुटेरे थे, आप बच गए, आप निकल लिए, अब हम राम राज्य लेके आएंगे, बस यहां से आप बच गए। ये ये अप्रोच के हम खिलाफ हैं।
ठीक है, सिलेक्टिव नहीं होना चाहिए, सिलेक्टिव नहीं होना चाहिए।
आपके जीरो स्टेप है भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए, जीरो स्टेप।
मुझे मुझे आज आपका अंदाज बड़ा पसंद आया, और जिसको एक ज़माने से उन्नीस सौ निन्यानवे से मैं पत्रकारिता कर रहा हूं, और ये मोदी जो जैकेट तो आपने अभी कहना शुरू किया, हम इसको नेहरू जैकेट कहा करते थे, और मुझे बड़ा बड़ा दिलचस्प लग रहा है कि आपने नेहरू जैकेट को आज मोदी जैकेट कहते हुए एक एकदम अलग दिशा दे दी। और देखिए ये भी होता है।
मैं जानता नहीं हूं नेहरू जैकेट के बारे में, ये मेरा अपना अपना बनाया हुआ चीज है कि आप आप
<laughs> नहीं नहीं, मैं आपको बता, मैं आपको बता रहा हूं वही, क्योंकि आप आप युवा हैं और आपने अभी के दौर में इसको मोदी जैकेट के तौर पर देखा, लेकिन ये नेहरू जैकेट के नाम से भी बड़ा मशहूर रहा है। खैर छोड़िए, चर्चा दूसरी जगह चली जाएगी। आप प्रिय, प्रिय, मैं सारिका जी आपके भी सुझाव चाहूंगा, ताकि मैं रत्नाकर जी के पास जाऊं, उससे पहले आप अपने भी सुझाव रखें। भ्रष्टाचार एक चुनौती है, आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए?
देखिए, बिल्कुल प्रवीण जी, इस बात से किसी को भी गुरेज नहीं है कि देश के अगर सच में हम इस देश को एक विकसित भारत और एक अच्छा देश बनाना चाहते हैं तो भ्रष्टाचार का समूल से खत्म होना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर भी बात करने की बहुत जरूरत है कि ये भ्रष्टाचार खत्म होने का आपके पास में एक रोड मैप क्या है, आपके पास में प्लानिंग क्या है। अगर पिछले दस साल की बात करें तो सत्तर पेपर लीक हुए हैं। आप ये बताइए कि युवाओं के साथ में अभी लेटेस्ट में जो नीट का पेपर का एक धांधलेबाजी जो चल रही है, अगर ऐसी चीजें देश में होती रही, अगर इस तरीके से युवाओं के साथ, लोगों के साथ और आम नागरिक के साथ अगर उनके ऊपर इस तरीके का प्रहार किया जाता रहा और उसके लिए आपके पास में कोई प्लानिंग भी नहीं है।
जी
आज एन टी ए के जो बिल्कुल उनकी जो फेलियर्स हैं, जो नीट के पेपर के अंदर जो गड़बड़ियां हुई, आप देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि उनके लिए कॉन्क्रीट कोई सोल्यूशन ना आज तक सरकार नहीं दे पाई है कि हम इसको कैसे रोकेंगे। ये एक छोटा सा उदाहरण है, इसके अलावा बहुत सारे उदाहरण हैं। तारिक भाई साहब कह रहे थे अभी, बिल्कुल सही कह रहे थे कि एक ग्राउंड लेवल पर, जहां से चाहे वो तहसील के पटवारी की बात हो, वहां से लेकर कलेक्टर तक की बात, चाहे एक पुलिस का बीट कांस्टेबल से लेकर के एस पी तक की बात हो, पूरे सिस्टम को जब तक लाइन अप नहीं किया जाएगा, हर एक जगह चेक पॉइंट्स नहीं होंगे, सिर्फ बातें करने से भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगा।
ठीक है,
और उन कुछ लोगों को अगर आप ऐसे उदाहरण पेश करेंगे कि अगर वो बहुत बड़े बड़े भ्रष्टाचारी हैं, उनके ऊपर आपने ई डी लगा दिया और फिर उनको अपनी पार्टी में मिला लिया, तो ऐसे एग्जाम्पल्स भ्रष्टाचार खत्म नहीं करेंगे।
मैं आपकी बात समझ गया। देखिए मैं इसको समाप्त करता हूं, कुछ रह जाएगा तो आप दोबारा कह दीजिएगा। सारिका जी, सारिका जी मैं समाप्त करता हूं आपकी बात को, कुछ रह जाए तो आप जोड़ दीजिएगा।
जी जी।
रत्नाकर जी, सिलेक्टिव नहीं होना चाहिए। बात सिर्फ इतनी नहीं कि भ्रष्टाचारी वहीं पर है, भ्रष्टाचार एक तंत्र का नाम है, भ्रष्टाचार किसी पार्टी का नाम नहीं है, किसी एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी का नाम नहीं है। कार्रवाई सारे भ्रष्टाचारियों पर होनी चाहिए। और जो ग्राउंड पर, ये बात सिर्फ बड़े लेवल के भ्रष्टाचार की नहीं है, आम जनजीवन में सिटीजन चार्टर की बात मैं बहुत लंबे समय से सुन रहा हूं, कुछ होगा होगा, लोगों का काम त्वरित होना चाहिए, उसकी अकाउंटेबिलिटी तय होनी चाहिए। इसके बावजूद बहुत छोटे छोटे कामों के लिए लटकना पड़ता है, खासतौर पर सरकारी विभागों में। और भ्रष्टाचार को मिटाना है, ये बात कह देने भर से बात नहीं बनेगी। इस पर कुछ काम करिए कि लोग बोले हाँ भाई भ्रष्टाचार कम हुआ।
देखिए प्रवीण जी, भ्रष्टाचार कम करने के हमने बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं। उनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण स्टेप्स है जो डिजिटलाइजेशन करना, सरकारी तंत्रों को डिजिटलाइजेशन करना, लोगों के अकाउंट्स खुला करके डायरेक्ट जो निधि आती है जो जनता के फायदे के लिए रहती है वो डायरेक्ट उनके अकाउंट में पहुंचाना, ये मोदी सरकार ने किया है। कांग्रेस में क्या होता था सब जानते हैं, सौ पैसे में दस पैसा ही बेनिफिशियरी जो रहता है उसके हाथ आ पाता था, बाकी नब्बे पैसा जो है कमीशन खा जाते थे।
छोड़ दीजिए, वो छोड़ दीजिए ना, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। हाँ आप आप स्टेप्स बताइए। जी जी जी
सुन लीजिए जी, प्रवीण जी देखिए, जिसका जिसका मकसद ही भ्रष्ट, जिसका जिसका नेचर ही भ्रष्टाचार और शिष्टाचार बन चुका होगा, जो भ्रष्टाचार ही जिसके लिए शिष्टाचार बन चुका होगा, वह निश्चित रूप से इस देश में अवसरवादिता की राजनीति करेगी। जिस कांग्रेस पार्टी को आम आदमी कोस कोस करके और अपना जो है राजनीतिक जो
ठीक है, मैं मैं मेरा सवाल ये नहीं था, लेकिन ठीक है, फिर भी आपने बात को रखा है क्योंकि मैंने शुरुआत की थी और अब मैं शो को खत्म करने जा रहा हूं, राजबिहारी जी की बात से ही खत्म करूंगा। कोई कानून बनाना चाहिए राजबिहारी जी, कोई ऐसा स्ट्रांग स्टेप, बहुत संक्षेप में आप बताएं कि क्या हो जो इमीडिएट एक्शन आपको लगता है, सिर्फ बातों तक सीमित ना रहे।
पूरा पॉलिटिकल सिस्टम भ्रष्टाचार के आधार पर खड़ा है। लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो, एक लिमिट होती है कि इतना खर्चा करना है, लेकिन खर्चा कितना होता है? एक एक विधानसभा के चुनाव में एक उम्मीदवार बारह करोड़ रुपए खर्च करता है, तो बारह करोड़ खर्च करके अगर जीतने वाला क्या करेगा? फिर कमाएगा ही ना, इसी तरह से भी कमाएगा। जब तक हम पॉलिटिकल सिस्टम को सही नहीं बना सकते हैं तब तक हम भ्रष्टाचार के खात्मे की सोच भी नहीं सकते। क्यों क्यों क्योंकि अगर अगर आप आ, आप आज कल चुनाव में पोस्टर नहीं लगते, बैनर नहीं लग, लगते, खर्चा कहाँ होता? जाहिर है जनता को, मतदाता।
और हम तो ये भी देखते हैं, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि आजकल राजनीति में धनबल जो है पहले देखा जाता है, बाहुबल हालांकि पहले से भी रहा है, तो राजनीति में वो धनबल की शक्ति को भी देखा जाता है। चर्चा बहुत महत्वपूर्ण रही, बहुत समय सीमित था मेरे पास, लेकिन मुझे आ, मुझे लगता है कि आप लोगों ने बातों को बड़े पुरजोर तरीके से रखा। तारिक भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद, सारिका जी आपका धन्यवाद, रत्नाकर जी आपका विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा। सरकार की तो बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये पॉलिसी के मैटर्स हैं और अभी इस पर बहुत ठोस बात कहनी है, प्रधानमंत्री के वक्तव्य पर कोई बात रखना पार्टी की तरफ से ये आसान बात नहीं। राजबिहारी जी आपका बहुत विशेष धन्यवाद क्योंकि आपने एक बैलेंस व्यू रखा एक वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर। तो भ्रष्टाचार, परिवारवाद चिंता का विषय है, आज प्रधानमंत्री ने इस बात को रखा, इसीलिए इस पर हमने चर्चा की। मैं उम्मीद करता हूं कि कुछ पॉइंट्स इससे निकल कर आए होंगे जिससे आप सोच सकते हैं कि ये सभी के लिए चिंता का विषय है, लेकिन सवाल एक ही है, कोई एक्शन प्लान तैयार करना होगा, नतीजे सामने होने चाहिए।